तो 13 से 20 नमिंबर तक और इवन फॉर्मुला दिली में लागू रहेगा दिवाली के बाद ये और इवन फॉर्मुला लागू होगा यानि कि दिवाली के अगली सुबा तेरा तारीक से और इवन फॉर्मुला लागू होगा और सबसे पहला जो दिन है वो और नमबर की गाडि की तरब से दी गई है कि किन किन चीजों को लेकर के फैसले लिये गए हैं और जरूरत पड़ी तो ये फिलहाल 13 नवंबर से लेकर 20 नवंबर तक के लिए लागू किया जा रहा है और एवन फॉर्मूला आगे भी इससे लागू किया जा सकता है अगर ये सफल रहा और ये बड़ी खबर है इससे पहले भी एक बार एसा फैसला लिया जा चुका है और उसको इंप्लीमेंट भी किया गया था अब दिल्मी सरकार ने एक बार पिर से ये फैसला लिया है कि और्ड इविन का ये जो फॉर्बुला है वो 13 से 20 तवंबर तक लागू होगा एक बार आपको पिर बता दें कि ये 13 तारीक से लागू होगा 20 तारीक तक रहेगा और इसके बाद की जो सीमा है वो सरकार समिक्षा के बाद तै करेगी बल्राम पांडे स्यादा जानकारी के साथ इस फक्त हमारे साथ जुड़े होगा बल्राम और इवन लागू होगा इसके अलाबा और क्या के निर्णे हैं बिल्कुल देखिए दिल्ली सरकार के मुकमंतरी अरबिंद के इजरिवाल ने आज एक हाई लेबल बैठक की और इस बैठक में आगामी दिनों को ले करके चर्चा की गई कि किस तरीके के हालात दिल्ली में रह सकते हैं और जिस तरीके के हालात इस वक्त बने हुए हैं दिल्ली में उसको ले करके भी कई अहम निर्णे लिए गए लेकिन सबसे बड़ा जो निर्णय दिली सरकार करा है वो यही है कि दिपावली के दूसरे दिन यानी 13 नौमबर से 20 नौमबर तक दिली के अंदर और इवन फार्मूला लागू होगा और जिस तरीके की परिस्तितिया रहेंगी उसको आगे बढ़ाया जा सकता है या फिर नही उस पर बिचार आगे किया जाएगा लेकिन कहीं न कहीं जिस तरीके से स्कूलों को बंद करने का फैसला आज किया गया कि कछा 6 से कछा 12 तक के सभी स्कूल बंद होंगे 10 नौम मर्तक और इसके अलामा ये भी कहा गया है कि अभी तयोहार कई हैं जिसकी वज़े से कई होम को लेकर के भी सरकार निरणे ले सकती है लेकिन कहीं न कहीं एक प्रियोग के तौर पर और इवन को लागू करने की बाद दिली सरकार नहीं कही है और कहा कि जिस तरीके से दिली के अंदर ग्रैप 4 लागू किया गया है उसमें जो BS3 पेट्रोल और जो BS4 डीजल वहान है वो पूरी तरह से दिली के अंदर प्रतिबंधित रहेंगे और ये भी कहा गया है अधिकारियों से कि जो ग्रैप 4 है उसको सकती के साथ दिली के अंदर लागू कराया चाहे और जो निर्माड कार है दिली के अंदर अब पूरी तरह से बंद रहेंगे यानि दिली सरकार ने इस्तितिया खराब हो रही है उसको कंट्रोल करने के लिए कहीं न कहीं अब नियमों को सक्ति के साथ लागू कराया जाएगा हलाकि ये भी कहा गया कि जो anti-smok gun है उनकी संख्या बढ़ाई गई है और साथ ही जो पानी का छिड़काओ है उसको भी बढ़ाया गया है और पूरी दिल्ली में अब पानी का छिड़काओ किया जाएगा तो वहां पर लगातार पानी का छिड़काओ किया जाएगा और यहीं वज़ा है कि MCD को भी सक्त निर्देश दिये गए है कि जहां पर डेश्ट है जहां पर डेश्ट वाला इलाका है वहां पर पानी के छड़काओ की गती जो है वो तेच की जाए और ज्यादा से ज़्यादा पानी चाताओ की कब तक ये कंस्ट्रक्शन वर्क दिल्ली में बंद रहेगा इसके अलावा आप स्कूल को लेकर के भी जो खबरे सामने आरी 10 अबंबर के बाद क्या ये खुलेंगे ऑनलाइन क्लासेज ही होंगे देखिए दिल्ली सरकार ने साब तोर से कहा है कि आगे जिस तरीके के हालात रहेंगे उसको देखते हुए आगे निर्णा लिया जाएगा लेकिन अभी फिलहाल जो निर्माण कारे हैं उस पर पूरी तरह से प्रतिबंद लगाया गया है और ये भी कहा गया है कि 10 अबंबर तक प्राइमरी स्कूल और कच्छा बारा तक सभी स्कूल बंद रहेंगे पहले ही प्राइमरी स्कूल को बंद करने का ऐलान कर दिया गया था लेकिन अब निर्णय लिया गया है कि कच्छा 6 से कच्छा 12 तक के भी स्कूल पूरी तरह से बंद रहेंगे, ऑनलाइन क्लासेश चलेंगी, जिनके एक्जाम है उन्हें छूट दी जाएगी, लेकिन कहीं न कहीं पूरी कोशिश यही है इस बैठक के जरिये कि दिल्ली में जो उसे कम किया जाए और साथ ही जो डीजल वहन अभी तक दिल्ली के अंदर आ रहे थे उन पर पूरी तरह से प्रतिबंध लगाया जाएगा और खास तोर से दिल्ली सरकार की यह कोशिस होगी कि जो भारी वहन हैं या फिर जो बसे हैं वो सिर्प CNG या इलेक्टिक के अलावा जो BS6 हैं उन्ही को प्रवेज दिया जाए बाकी उन पर रोक लगाई जाए यह कोशिस है और इसके लिए जो टीमें हैं उनको बढ़ाया गया है और कहा जा रहा है कि यह टीमें निगरानी करेंगी मौनिटरिंग के दोरान अगर कोई वहन इस तरीके का पाया जाएगा तो खिलाब यह कारवाई भी करेंगी हलाकि अब यह भी निर्देश दिये गए हैं कि 24 घंटे यह टीमें सड़क पर रहें और सिप्ट वाइस यह काम करेंगी कुछ टीमें दिन में काम करेंगी तो उनकी सिप्ट लगाई जाएगी और सिप्ट के हिसाब से वह काम करेंगी यान उसका असर अब दिली में किस तरीके से देखने को मिलता है, क्योंकि निर्माणकार पर प्रतिबंद लगा है, और इवन फार्मूले को लागू करने की बात कही गई है, कच्छा बारा तक के जो सभी स्कूल हैं उन्हें बंद कर दिया गिया है 10 नौमबर तक, और दीपावली के बाद किस तरीके की परिस्तितिया रहती हैं, उसको मद्दे नजर रखते हुए आगे भी निर्ड़े लिये जा सकते हैं, लेकिन जब तक ग्रैप फोर लागू रहेगा, तब तक सभी तरह के जो निर्माण कारे हैं, वो पूरी तरह से बंद कर दिये गए.